हाय फ्रेंड्स, आज घर पे हम होममेड संभार मसाला बनाएँगे, जो हम south indian में इडली के साथ, चटनी के साथ खाते हैं सांभर तो उसका ही मसाला बना रहे हैं। बहुत आसानी से बन जाता है और बहुत बढ़िया बन के रेडी होता है। तो ये कुछ इंग्रेडिएंट्स है जिसमें है अक्खा जो साबुत वाला धनिया है तीन टाइप की इसमें दाल है, मूंग की दाल उड़द की दाल और चने की दाल, अक्खा वाला ये मेथी का दाना है और जीरा है। देन ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है और हींग है और काली मिर्च है अक्खी वाली, साबुत वाली। तो जो भी आपको मेजरमेंट है ये इस टाइप की कटोरी से लेना है या इस टाइप के चम्मच से लेना है। तो मैंने ये सभी जो भी है मेजरमेंट इस कटोरी से लिया है। सिर्फ अक्खा वाला जो धनिया है और लाल मिर्च है वो हमें तीन कटोरी लेना है, बाकी जो भी है वो एक एक कटोरी लेना है। जैसे चने की दाल हो गई एक कटोरी, देन ये जो मेथी का दाना एक कटोरी लेना है और ये जो जीरा है वो एक कटोरी हमें लेना है, उड़द की दाल एक कटोरी लेनी है, देन ये कश्मीरी लाल मिर्च तीन कटोरी ली है और कश्मीरी लाल मिर्च ही आपको लेना है और ये हींग एक बड़ा चम्मच और जो अक्खा वाला ये काली काली मिर्च है वो हमें एक बड़ा चम्मच लेना है। तो सबसे पहले जो दाल है उसको हमें कपड़े से पोंछ लेना है क्योंकि इसके ऊपर कुछ पाउडर या कुछ भी रहते हैं तो वो ना रहे, इसके लिए साफ़ करने के लिए हमें इसको कपड़े से सभी दालों को पोंछ लेना है। तो अभी इसको सभी मसाले को हमें सबसे पहले और एक झाड़ा तला वाला या तो कोई एल्यूमिनियम का बर्तन ले लीजिएगा। तो एक छोटी चम्मच ऑयल डाल के इसमें सबसे पहले हम जो अक्खा वाला धनिया है, साबुत धनिया, उसको हमें सेक लेना है एकदम धीमी आंच पे। तो जस्ट कलर चेंज होने तक ही हमें इसको सेकना है और तुरंत ही सेक जाने के बाद इसको हमें एक कपड़े के ऊपर या तो टिश्यू पेपर के इसको के ऊपर हमें इसको डाल देना है। तो अभी अगेन एक चम्मच ऑयल लेंगे। तो अभी इसमें मैं ये चने की दाल डाल रही हूँ एक कटोरी। तो इसको भी थोड़ा कलर चेंज होने तक हमें सेक लेना है। जस्ट ये फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट सीख जाए उसके बाद इसमें हम जो दूसरी दाल है जैसे मूंग की दाल है और उड़द की दाल है उसको भी साफ़ करके इसको भी मैंने ऐड कर लिया है, क्योंकि चने की दाल जो बड़े दाने हैं उसको थोड़ा सीखने में टाइम लगेगा और ये जो उड़द और मूंग की दाल है तुरंत सीख जाती है। इसके लिए थोड़ा चने की दाल थोड़ी सीखने को है तभी हमें ये दो दाल डाल के इसको हमें सेक लेना है और धीमी आंच पे ही हमें इसको सेकना है। और कलर चेंज होने तक देख सकते हैं इसका भी थोड़े टाइम में ही कलर चेंज हो चुका है। तो ये भी दाल हमारी सीख चुकी है। तो अभी इसको भी हम जो कपड़े के ऊपर हम डाल देंगे ठंडा होने के लिए। तो सेम प्रोसीजर से वैसे ही अगेन कढ़ाई में हमें एक चम्मच, छोटी चम्मच अगेन ऑयल लेंगे। अभी इसमें हम ये जो मेथी का दाना रहता है वो एक कटोरी लेके इसको भी धीमी आंच पे हमें सेक लेना है।
तो देख सकते हैं आँच एकदम धीमी है तो जैसे ही मेथी दाना थोड़ा फिफ्टी परसेंट सीख जाए कि उसमें मैं जीरा डाल दूँगी। और ये जो काल, अक्खा वाला जो काला, काली मिर्च रहती है, अक्खी वाली, एक चम्मच, बड़ा चम्मच, वो डाल के इसको भी मैं सेक लूँगी। तो गाइस अभी जो ये मसाला घर पे मैं सेक रही हूँ और ये संभार मसाला जब भी बनाती, बना रही थी तभी इतना मतलब घर घर पूरा संभार मसाले से पूरा महक चुका था। मतलब स्मेल से आपको पता चलेगा, इतनी बढ़िया स्मेल आती है इसकी। जब ये आप दाल और मसाले को सेकते हैं और मसाला बनाते हैं तभी तो एकदम जब भी जो सांभर मसाला भी बन के रेडी हुआ था, एकदम बढ़िया स्मेल आती है इसको और बहुत बढ़िया बन के टेक्सचर सब अच्छा बन के इसका रेडी होता है। तो एक बार इस तरह से आप घर घर पे ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पे ये मसाले भी सीख चुके हैं तो अब इसको भी मैं कपड़े के ऊपर डाल दूँगी। तो ये हमें कपड़े के ऊपर ठंडा होने इसके लिए रखना है, क्योंकि प्लेन अगर हम थाली के ऊपर डालेंगे तो नीचे थोड़ा सा स्टीम जैसा हो जाता है तो मॉइस्चर लग जाएगा इसके लिए। कपड़ा या तो टिश्यू के ऊपर ही हमें इसको ठंडा होने रख देना है। तो ये मसाले और दालें ठंडी हो चुकी है तो अभी ये मिक्सी जार में हमें इसको पीस लेना है। तो मिक्सी जार को भी एक घंटे पहले धूप में आप सुखा दीजिएगा तो एकदम ही सूखा मिक्सचर का जार होना चाहिए। और अभी इसमें ये जो हींग मैंने एक बड़ा चम्मच लिया था वो डाल देंगे। और बस ये इसको हमें अच्छे से पीस लेना है। और पीसने के बाद अभी लास्ट में इसमें ये जो कश्मीरी लाल मिर्च तीन कटोरी लिया था वो डाल के अगेन इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ा हम इस अगेन मिक्सचर को चला देंगे। तो बस ये हमारा मसाला बनके रेडी हो जाएगा। बहुत जल्दी से ये Sambhar masala बनके रेडी होता है। बस आपको चीज़ें इकट्ठी करनी है और बस सेकना है। सेकने में भी इतना टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पे हमारा मसाला सीख चुका है तो अभी इसको हमें छान लेना है एक छन्नी में, ताकि कोई भी बड़े अगर दालें या कुछ भी बड़े बड़े रह गए हो तो उसको अगेन हम पीस सकते हैं। तो यहाँ पे इसको मैं छान रही हूँ और अभी ये जो मसाला रहता है इसको हमें फ्रिज में ही स्टोर करना है। भले हमने इसको सेका है पर क्योंकि इसमें दालें और ये सब डाली है तो थोड़ा टाइम के बाद छः महीने के बाद या तो तीन चार महीने के बाद इसका थोड़ा कलर चेंज हो जाता है। इसके लिए अगर हम फ्रीज में डालेंगे तो साल से भी अच्छे से ऊपर चल जाता है। तो इसको हम अच्छे से देख सकते हैं। पूरा ये हमें मसाले को छान दिया था तो थोड़ा इसका कुछ पाउडर बचा था, उसको आप दाल में यूज़ कर देंगे जब भी दाल घर पे बनाते हैं तो। तो अभी ये मसाले को हम एक एयर सूखे वाले बढ़िया से एक एयर टाइट कंटेनर में या तो वो ये कंटेनर को आपको एक घंटे पहले धूप में भी सुखा लेंगे, उसके बाद में इसको भर के हमें इसको स्टोर करना है और इसको मसाले को हमें फ्रिज में ही डालना है। और बस जब भी हम Sambhar masala डालेंगे तो एक से दो चम्मच इसको आप यूज़ करिएगा, बहुत बढ़िया बन के रेडी होता है। एक बार घर पे ज़रूर बनाइएगा।